Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज के वीडियो में हम लोग लगाएंगे टेस्ट मैथ की, और जो कि आपको NTPC 2019 चाहे ग्रुप डी 2019 इन सब के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। साथ ही साथ BSSC चाहे BPSC के लिए भी ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए लगाते हैं टेस्ट। पहला जो क्वेश्चन दिया गया है कहता है कि यदि x और y धनात्मक पूर्णांक इस प्रकार है कि x square minus y square equal to thirteen है, तो बताना है आपको कि x square plus y square का संभव मान क्या होगा। अब देखिए इसे किस तरीके से बनाएंगे, क्योंकि और कुछ दिया ही नहीं है, सिर्फ x square minus y square equal to दे दिया गया है। तो आपको ना सबसे पहले x और y का मान निकालना होगा, तभी आप x square plus y square का मान निकाल पाएंगे। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे x square minus y square equal to thirteen दिया गया है ना, आप इसे क्या लिख सकते हैं, x plus y into x minus y equal to thirteen. अब ना आप खुद से कोई भी ऐसा ऑप्शन रखें जिसे कि इसमें पुट करने पे हमारा थर्टीन आ जाए। अगर मान लिया जाए जैसे कि आप चार और पाँच रखते हैं तो चार और पाँच कितना हो जाएगा, नौ, और इन दोनों का अंतर क्या, एक हो जाएगा। तो नौ गुने एक करेंगे तो आपका तो तेरह नहीं आएगा। यानी कि अब आपको ये पता चल गया होगा कि ऐसी संख्या रखनी है ना कि यहाँ पे जोड़ने के बाद अगर यहीं पे तेरह आ जाए, क्योंकि तेरह तो एक अभाज्य संख्या है और तेरह किसी भी टेबल में आता नहीं है, तो आपको यहीं पे दो जोड़ के थर्टीन लाना है और यहाँ दोनों अंकों का यो अंतर जो है वन आना चाहिए, तभी थर्टीन इंटू वन थर्टीन आपका आंसर आएगा। तो आगे रख के देखिए आप इस तरीके से छः और सात रख के देखिए, तो छः और सात हो जाता है तेरह और दोनों का अंतर हो जाता है एक, तो कितना हो जाएगा आपका थर्टीन। तो इस तरीके से हमारा आंसर कितना आ जाएगा, x का मान सिक्स और y का मान आपका सेवन। कुछ भी आप x का मान ही सेवन मान सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका ये मान आ गया छः और सात डिजिट। आपको अगर नहीं I believe कि ये सही आया है या नहीं, तो आप एक काम करें, सेवन का स्क्वायर और माइनस सिक्स का स्क्वायर इस तरीके से करके देख लें। सेवन का स्क्वायर करेंगे तो आपका फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है, और माइनस इसका करेंगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा। दोनों को माइनस कीजिए तो थर्टीन आ गया। अब इसीलिए हमें निकालना है x square plus y square, यानी सेवन का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर जगह जब आप निकालेंगे तो यहाँ पे फोर्टी नाइन प्लस थर्टी सिक्स आ जाएगा, जोड़ने के बाद आ जाएगा एटी फाइव। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि एक्स वाई जेड धनात्मक पूर्णांक इस प्रकार है कि x is to y equal to one is to two, y is to z equal to three is to five, तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा five x minus three y plus z का संभव मान होगा। तो यहाँ पे x is to y का रेशियो दिया गया है और y is to z का रेशियो दिया गया है। तो इससे ना सबसे पहले हम x, y और z का रेशियो निकाल लेंगे। तो वन is to two ratio निकालना सबको आता है एंड थ्री is to five जो कि दोबारा रहता है, दो बार दिया हुआ रहता है, उसे ना हम लोग सेंटर में रखते हैं। अब मल्टीप्लाई कीजिए, टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा टेन, थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा सिक्स और वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा थ्री। तीनों का मान निकल जाएगा हमारा रेशियो में। अब यहाँ पे देखिए फाइव एक्स यानी कि फाइव मल्टीप्लाई एक्स का मान रखिए थ्री माइनस थ्री वाई, तो थ्री इंटू रखेंगे सिक्स प्लस जेड यानी कि प्लस रखेंगे हम टेन। यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा, माइनस एटीन आ जाएगा और प्लस टेन, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना आ जाएगा पच्चीस और माइनस कर देंगे यहाँ पे हम अट्ठारह, तो कितना आ जाएगा आंसर हमारा माइनस करके आ जाएगा सेवन। तो आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया इसका संभव मान, तो सेवन आया। अब जबकि देख लीजिए कि ऑप्शन में सेवन कहीं है ही नहीं, तब अब हम क्या करेंगे, तो इसके लिए सेवन आ गया ना, तो आपको ये देखना है कि इन चारों ऑप्शन में सेवन से कटने वाला कौन सा है, कौन सा जो है यहाँ पे संख्या सेवन से विभाजित होगा। तो 180 देखिए विभाजित करके, ये भी सेवन से विभाजित नहीं होगा, ठीक है। उन्नीस एक सौ नब्बे को देखिए डिवाइड करके, ये भी आपका डिवाइड नहीं होगा। 196 को आप डिवाइड करके देखिए, ये आपका सेवन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। तो इसीलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा ना ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, कहता है कि एक घड़ी को बेचते समय एक दुकानदार उसके अंकित मूल्य पर पाँच प्रतिशत की छूट देता है। यदि वह दस प्रतिशत की छूट देता तो उसे लाभ के रूप में पच्चीस रुपया कम प्राप्त होते। तो घड़ी का अंकित मूल्य क्या है? अगर ना आप अंकित मूल्य को हंड्रेड परसेंट मान लीजिए, हालांकि आप यहीं पे अंतर कर सकते हैं बट मैं फिर भी बता दे रही हूँ, हंड्रेड परसेंट अगर आप मार्केट प्राइस को मान लें, अगर पाँच परसेंट की छूट देगा तो बेचेगा कितना में, नाइन्टी फाइव परसेंट में। और अगर इसे ना टेन परसेंट की छूट पे बेचे तो बेचेगा कितने में, नाइन्टी परसेंट में। पच्चीस यहाँ पे देखिए ज़्यादा रुपये में बेच रहा है, यहाँ पे कम में बेच रहा है, तो स्वाभाविक बात है कि आपको जो लाभ हो रहा था वो लाभ भी कुछ ना कुछ कमेगा।
तो कितना रुपया कम रहा है आपका, पच्चीस रुपया कम रहा है। क्यों कम रहा है पच्चीस रुपया कम? ये जो पाँच प्रतिशत का अंतर है ना, इसी के कारण। तो पाँच प्रतिशत बराबर क्या कर देंगे हम, पच्चीस, एक प्रतिशत बराबर पच्चीस बटे पाँच, और इसीलिए आपको निकालना है अंकित मूल्य जो कि हमने माना था हंड्रेड परसेंट। इसे कट कीजिए तो कितने फाइव टाइम में कट जाएगा और आंसर कितना आ जाएगा हमारा मार्केट प्राइस पाँच सौ रुपया, आंसर ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है हमारा, कहता है कि दिए गए वृत्त का क्षेत्रफल 36 पाई है, इसे छह बराबर भागों में बांटा जाता है, तो चाप पी क्यू की लंबाई क्या है। अब देखिए ये एक ना वृत्त है आपका दिया हुआ और इसका कंप्लीट का एरिया दिया गया 36 पाई और इसको छह बराबर भागों में एक दो तीन चार पाँच छः सभी क्यों क्या है इक्वल बांटा गया। तो इक्वल बांटा है तो अगर आप इसके एरिया की बात करें चाहे इसके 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 टोटल का एरिया भी क्या होगा, इक्वल होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे कि पी क्यू की लंबाई क्या है, ये पी क्यू की लंबाई। तो एक चीज यहाँ पे पहले समझ लीजिए, इसका जो पैरीमीटर है, जितनी भी इसकी पैरीमीटर की लंबाई निकल जाए, अगर ये छह बराबर भागों में बांटा गया है तो ये भी सबका जो यहाँ पे है ये वाला एरिया, ये भी क्या हो जाएगा, सबका इक्वल होगा। तो हमें क्या करना होगा सबसे पहले कि इसका पैरीमीटर निकाल के और उसे सिक्स से डिवाइड कर देना होगा। तो चलिए निकालते हैं। यहाँ पे पैरीमीटर निकालने के लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत होगी इसकी रेडियस यानी त्रिज्या की। तो क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर और यहाँ पे दिया गया है थर्टी सिक्स पाई, तो पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा, आर का मान कितना आ जाएगा सिक्स। अब निकालते हैं इसका पैरीमीटर टू पाई आर और इसमें बटे कर देते हैं हम इसे सिक्स से, तो टू पाई आर का मान कितना है सिक्स बटे सिक्स, ये दोनों कैंसिल हो गया और हमारा जो पी क्यू की लंबाई थी वो कितनी आ गई, वो आ गई two pi, option number B. Next question हमारा कि शादी के समय एक लड़की और उसके पति की औसत आयु तेईस वर्ष थी, पांच वर्ष के बाद उसके पास एक वर्ष का बच्चा है, अब पूरे परिवार की औसत आयु कितनी होगी। अब यहाँ पे देखिए दोनों की औसत आयु अगर तेईस वर्ष है तो पति पत्नी दोनों की टोटल आयु कितनी हो जाएगी, तो तेईस गुने दो कितना हो जाएगा छियालीस वर्ष। अब पांच वर्ष के बाद अगर इन दोनों की आयु की बात की जाए तो क्या हो जाएगा, पांच वर्ष के बाद दोनों में पांच पांच आप ऐड करेंगे यानी कि दस ऐड हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स ईयर हो जाएगा। लेकिन अब कहता है कि पांच वर्ष के बाद उसके पास एक वर्ष का बच्चा भी है, यानी पांच वर्ष के बाद तीनों की आयु, तीनों की आयु कितनी हो जाएगी, छप्पन वर्ष तो इन दोनों का है और प्लस एक वर्ष का बच्चा है, तो संतावन वर्ष हो गया, फिफ्टी सेवन ईयर। अब इसका आपको निकालना है पूरे परिवार का एवरेज, तो एवरेज कैसे निकालेंगे, फिफ्टी सिक्स सॉरी फिफ्टी सेवन हो गया टोटल आपका योग, और टोटल संख्या कितनी हो गई तीन, तो तीन से हमने डिवाइड कर दिया, इसे कट कीजिए तो नाइनटीन टाइम में कट जाएगा, यानी कि उन्नीस साल हो जाएगा इसका एवरेज, आंसर हो जाएगा option number A. Next question है कि एक आदमी के पास कुछ मुर्गियां और कुछ गायें हैं, यदि सिरों की संख्या पैरों की संख्या का अनुपात twelve is to thirty five हो तो मुर्गियां की संख्या ज्ञात करें यदि केवल सिरों की संख्या अड़तालीस दी गई है। अब यहाँ पे देखिए सिर और पैर का जो रेशियो दिया गया है, सिर और पैर इन दोनों का रेशियो कितना है twelve is to thirty five. अब यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, सिरों की संख्या, केवल सिरों की संख्या ना अड़तालीस है, तो सिर की संख्या कितना ट्वेल्व है, तो twelve x equal to forty eight अगर हम करेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। अब इस फोर के मान को, ये तो हो गया आपका सिरों की संख्या अड़तालीस, इसमें अगर थर्टी फाइव एक्स के जगह पे हम इसका मान पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन फोर्टी आ जाएगा। ओके, अब सिर और पैर की संख्या मालूम है तो हम आराम से मुर्गी का पूछे चाहे गाय का पूछे हम निकाल सकते हैं। तो मुर्गियों की संख्या मैंने आपको बताया था सबसे सिंपल सा फॉर्मूला कि लेग माइनस हेड बटे टू सभी के लिए। फर्क आपको कहाँ पे क्या करना है कि अगर दो पैर वाले की संख्या पूछे तो आपको हेड में फोर से मल्टीप्लाई करना है, और अगर चार पैर वाले की संख्या पूछे तो आपको हेड में टू से मल्टीप्लाई करना है, बाकी यही रहेगा। तो मुर्गियों की संख्या यानी दो पैर वाले की संख्या पूछी गई तो यहाँ आप किससे चार से मल्टीप्लाई करेंगे, बाकी जो बड़ा हो आपको उसमें माइनस कर देना है। तो लेग हो गया आपका 140 माइनस 48 हो गया हेड, और इसमें चार से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 192 बाय टू। अब ऐसा नहीं कि ये पहले हमने लिख दिया और ये बाद में छोटा बड़ा है तो कैसे मान, जिसमें जो घट रहा है ना आप उसे माइनस कर दीजिए। तो जब इसे माइनस किया हमने तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 52 बाय टू। इसे कट कीजिए तो कितने बार में कटेगा ये, 26 बार में। तो मुर्गियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 26, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है तीन बटे चार और तीन बटे आठ के बीच एक परिमेय संख्या है। इन ऑप्शन में से आपको चुनना है कि कौन सा है।
आप ना इसे बनाने के लिए सबसे पहले ये देख लीजिए कि तीन बटे चार और तीन बटे आठ में बड़ा कौन है और छोटा कौन है। तो बड़ा और छोटा हमने चेक करने के लिए आपको बताया भी होगा। इसे ना क्रॉस में मल्टीप्लाई कीजिए, आठ गुने तीन कितना हो जाएगा चौबीस, और चार गुने तीन कितना हो जाएगा बारह। कौन बड़ा है और कौन छोटा, ये छोटा हुआ ना, यानी ये छोटी संख्या हो गई और ये बड़ी संख्या। अब आप ना इसे इस तरीके से अरेंज कर लीजिए, थ्री बाई एट और थ्री बाई फोर। अब जो भी संख्या इस सेंटर में होगी ना, वो इतना कर लीजिए कि तीन बटे आठ से बड़ी होनी चाहिए और तीन बटे चार से छोटी होनी चाहिए, तभी वो हमारे बीच की एक परिमेय संख्या होगी। तो अब क्या करेंगे, अब अपना ऑप्शन रख के चेक करना शुरू कीजिए। पहला ऑप्शन लीजिए सेवन बाय नाइन, फिर क्रॉस में वैसे ही मल्टीप्लाई कीजिए, नौ गुने तीन करेंगे कितना सत्ताईस, आठ गुने सात करेंगे कितना छप्पन हो गया। अब देखिए तीन बटे आठ से तो ये बड़ा हो गया, अब ये तीन बटे चार से छोटा होना चाहिए, तो सेवन इंटू फोर करेंगे कितना हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी एट, और नौ गुने तीन करेंगे कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो देखिए इससे छोटा होना चाहिए ना, लेकिन ये बड़ा हो गया, तो पहला आंसर हमारा गलत है। चलिए फिर से दूसरा ऑप्शन रख के चेक करते हैं, सात बटे तीन रखते हैं। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कीजिए आप, तो तीन गुने तीन कीजिएगा तो नौ आ जाएगा, आठ गुने सात कीजिएगा तो कितना छप्पन आ जाएगा आपका। तो इससे तो ये बड़ा हो गया, अब देखते हैं इससे छोटा है या नहीं। सात गुने चार करेंगे तो अट्ठाईस, तीन गुने तीन करेंगे तो नौ, ये फिर इससे बड़ा हो गया, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। अब थर्ड ऑप्शन चेक करेंगे, थ्री बाय एट और थ्री बाय फोर, इसके सेंटर में रखेंगे हम फाइव बाय नाइन। अब नौ गुने तीन करेंगे सत्ताईस, आठ गुने पाँच करेंगे तो चालीस, फिर इसे इससे तो बड़ा हो गया ना, अब इससे चेक कर लेते हैं, पाँच गुने चार करेंगे तो यहाँ बीस आ जाएगा, नौ गुने तीन कितना सत्ताईस, देखिए इससे छोटा हो गया और इससे बड़ा भी हो गया, यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि एक संख्या इकतीस से उतना ही बड़ा है जितनी कि वह पचहत्तर से छोटी है, तो आपको बताना है कि संख्या क्या है। अगर संख्या को आपने x मान लिया, कहा गया कि 31 से बड़ा है और 75 से छोटा, लेकिन उतना ही बड़ा जितना कि इससे छोटा, यानी कि दोनों अगर 31 और x का अंतर और 75 और x का अंतर करें तो दोनों इक्वल आना चाहिए। तो 31 से अगर बड़ा है तो x में माइनस करेंगे और अगर 75 से छोटी है तो 75 में माइनस करेंगे, दोनों का अंतर इक्वल। X को अगर एक साइड करेंगे तो 2x हो जाएगा और ये इधर जाके प्लस हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 106। इसे कट करें तो x का मान कितना आ जाएगा 53, यानी कि वह संख्या कौन सी है 53, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कहता है कि ए, बी, सी और डी ने साठ रुपया कीमत का एक उपहार खरीदा, उसके लिए ए ने दूसरी की आधी, बी ने दूसरे के एक बटे तीन और सी ने दूसरे का एक बटे चार कीमत अदा की, तो डी ने कुल कितना कीमत अदा किया। यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन समझ लीजिए। कहता है ए ने दूसरे का आधा, तो ए ने दूसरा यहाँ पे कौन हुआ, बी सी डी कौन हुआ? तो इसमें ये कभी ना लेके बनाए कि उसे दूसरे को आप बी मान लें, क्यों, दूसरा में सी भी तो हो सकता है। यहाँ दूसरा जो वर्ड यूज किया गया है वहाँ बी सी और डी तीनों के लिए यूज किया गया है कि ए हम मान लिया जाए, हमने आपने आपको आप ए मान लीजिए, तीन लोग और हैं, तो मैंने कितना पैसा दिया दूसरों से, यानी कि वो तीनों जितना पैसा दिया उसका हमने आधा पैसा दिया। फिर बी के बारे में कहा गया कि वो कितना पैसा दिया, तो दूसरे से यानी कि ए सी डी जितना दिया उसका एक तिहाई पैसा दिया। ये हुआ इसका कहने का मतलब। तो चलिए सबसे पहले ना हम करते जाते हैं। ए और बी सी डी क्या कहता है कि ए जो है दूसरे से आधा दिया, यानी कि अगर ये टू दिया होगा तो ये कितना दिया, वन, या एक्स में मान के चलिए, जो भी आपको रखना है। अब चलिए बी के बारे में कहा तो बच कौन गया, ए सी और डी। कहता है बी दूसरे से एक बटे तीन भाग दिया, तो यानी अगर आप इसे तीन भाग माने तो ये कितना हो जाएगा, इसका एक भाग हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे सी को मानते हैं, तो सी अगर मान लेंगे तो बचेगा क्या यहाँ पे, ए बी और डी। इसके बारे में क्या कहा, इसका एक चौथाई दिया, यानी कि ये फोर भाग दिया तो ये इसमें एक भाग दिया। कंप्लीट। डी के बारे में नहीं कुछ कहा गया। आपसे आपका यहाँ पे क्या निकल गया, इन दोनों की तुलना करें तो ए का पता चल गया यहाँ पे बी और इन तीनों का, तो अब क्या करें, कैसे निकालेंगे हम इसे, तो यहाँ पे ए का भाग निकालिए। ए का भाग कितना है, एक, कितने में, तीन में, तो फिर साठ में कितना हो जाएगा, इसे कट कर दीजिए, तो ये हो गया हमारा कितना, बीस हो गया। अब ये ए का मानिए तो बीस और इन तीनों का चालीस हो गया, लेकिन फिर यहाँ पे ना हम बी का निकाल लेंगे। बी का भाग कितना, एक, कितने में, चार में, इसीलिए साठ में कितना हो जाएगा, तो ये बी का भाग कितना हो गया, पंद्रह। सी का भाग निकाल लेते हैं, एक, कितने में, पांच में, इसीलिए साठ में कितना, तो सी का कितना हो गया, बारह। ए का पता चल गया, बी का पता चल गया, सी का पता चल गया। अब आपको डी का निकालना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, साठ में इन तीनों का पैसा जोड़ के क्या करेंगे हम, माइनस कर देंगे। तो 60 माइनस इन तीनों को जोड़ दीजिए तो कितना आ जाएगा, 47, माइनस कीजिए तो कितना आ जाएगा, 13। तो 13 यानी कि बी का, डी का जो हिस्सा था उसने कितना कीमत अदा किया, तो तेरह रुपया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रेन ए चौवन किलोमीटर की चाल से एक प्लेटफॉर्म को 80 सेकंड में पार करती है। ट्रेन बी बहत्तर किलोमीटर की चाल से, यानी कि चौवन किलोमीटर पर घंटा और बहत्तर किलोमीटर पर आवर चाल से उसी प्लेटफॉर्म को 48 सेकंड में पार करती है। यदि ट्रेन बी की लंबाई ट्रेन ए की लंबाई से आधी हो तो ट्रेन ए की लंबाई क्या होगी? अब यहाँ पे देखिए, प्लेटफॉर्म तो एक ही है लेकिन दोनों का टाइमिंग अलग है, दोनों का चाल अलग है और दोनों की लंबाई भी अलग है। ऐसे में आपको ट्रेन ए या ट्रेन बी की लंबाई कह, निकालने को कहा जा सकता है। तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले ना ए की लंबाई और बात करते हैं बी की लंबाई की। यहीं पे मैं लिख देती हूँ बी की लंबाई। क्या कहा कि बी की लंबाई ए की लंबाई की आधी है, यानी कि ए की लंबाई अगर 2x मानते हैं तो इसकी लंबाई x हो जाएगी। ए की चाल दी गई है 54 किलोमीटर पर आवर और बी का दिया गया है 72 किलोमीटर पर आवर। एक प्लेटफॉर्म है जो कि इक्वल है उसी प्लेटफॉर्म को दोनों, ये टाइम लेता है 80 सेकंड का और ये लेता है 48 सेकंड का। इतना चीज़ ना हमें दिया गया है। तो ए की चाल दी गई है और बी की चाल, तो दोनों का फॉर्मूला लिखते हैं हम। ए का जो चाल है कितना 54, चाल बराबर क्या हो जाएगा दूरी बटे समय। तो दूरी के में क्या हो जाएगा ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई बटे कितना 80। इधर तो ये मीटर और ये सेकंड में है, तो इसे भी आप मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। तीन बार में कट गया। अब यहाँ पे देखिए पाँच गुने तीन कितना हो गया पंद्रह, और गुने अस्सी क्रॉस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा ये बारह सौ, और अगर इस टू एक्स को इधर ले आइए तो माइनस में हो जाएगा इक्वल टू पी। ये प्लेटफॉर्म की लंबाई निकल गई। इसी तरह से ना हम बी का निकाल लेते हैं। चाल बराबर क्या हो जाएगा दूरी बटे समय, दूरी x और प्लेटफॉर्म दोनों की दूरी हो गई और समय कितना 48। इसे भी हम ना मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर देंगे। ये कितने बार में कट जाएगा ये चार बार में, कितना 20 हो गया और क्रॉस में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना आ जाएगा 960। ओके, अब यहाँ पे x को इस साइड लाइएगा तो माइनस में हो जाएगा, ये इक्वल टू पी, ये भी प्लेटफॉर्म का लंबाई, तो दोनों एक ही प्लेटफॉर्म है यानी कि दोनों की दूरी तो बराबर ही होगी। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम 1200 minus two x equal to नौ सौ साठ माइनस एक्स। अब ना x वाले को आप एक साइड कर दीजिए तो एक आ, कितना हो जाएगा x हो जाएगा माइनस होके, और इसे इस साइड कर दीजिएगा तो माइनस हो जाएगा और कितना बचेगा यहाँ पे बच जाएगा आपका 240। X का मान 240 आ गया। आपसे पूछा गया था क्या कि ट्रेन ए की लंबाई, ए की लंबाई क्या आपने कितना माना था 2x, तो 2x इक्वल टू कितना हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई टू फोर्टी यानी कि 480 मीटर। ये हो गया ट्रेन ए की लंबाई। बी की पूछी जाती तो 240 ही आंसर हो जाता, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी। तो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, कमेंट करें और इसे जितना ज़्यादा हो सके इसे शेयर करें। धन्यवाद।